नमस्कार, D5 channel Hindi देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ। आज एक बार फिर हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं naturopathy and yoga expert subhash goyal ji. Subhash ji, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
वंदना जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत। और जि-, जितने भी दर्शक जो हैं वो D5 channel देख रहे हैं, सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं और प्यार भरी नमस्कार, सत श्री अकाल।
सुभाष जी, आप एमडी हैं वरदान आयुर्वेद चंडीगढ़ में, तो वहाँ पर आपके पास में घुटनों के पेशेंट भी बहुत आते होंगे या जॉइंट पेन के पेशेंट भी बहुत आते होंगे, क्योंकि आजकल देखा गया है कि हर दूसरे इंसान या चौथे या पांचवें इंसान को दर्द होना शुरू हो गया, यहाँ तक कि छोटी उम्र में ये शुरू हो गया है। पहले तो कहा जाता था कि बुज़ुर्गों को ही होता है ये, लेकिन अब तो युवा जो हैं वो आजकल के युवा बोल रहे हैं कि हमारे घुटने दुखने लग गए, हमारे जॉइंट्स पेन हो रहे हैं, तो इसकी क्या वजह है?
एक्चुअल जो जॉइंट पेन की प्रॉब्लम है ना मैडम, ये एक घर में हर किसी को है, किसी भी घर में एक या दो पेशेंट इस चीज़ के पाए जाते हैं। लेकिन इसका मुख्य कारण जो हुआ है वो हुआ हमारी जो डाइट है। हम कितना मर्जी संतुलित भोजन कर लें, जितना मर्जी क्वालिटी का भोजन कर लें, हर चीज़ में कुछ ना कुछ मिलावट। अब, अब हम कहते, कई लोग मुझे कहते हैं हम तो, मैं कहता हूँ दूध बंद कर दो, दूध बढ़िया नहीं आता मार्केट में, तो वो कहते हैं कि हम तो अपनी घर का दूध लेते हैं, जिसके घर पे जाते हैं सीधा वो गाय से निकाल के हमें देता है या भैंस से निकाल के वो देता है, तो वो दूध लेते हैं, हम तो बाहर का लेते नहीं है, हमारा तो वो कभी भी दस साल से पी रहे। लेकिन उनको ये नहीं पता कि उस दूध को निकालने के लिए वो उस गाय को या भैंस को एक इंजेक्शन लगाता है, तो इंजेक्शन से जो दूध उतर आता है तो उसके अंदर बहुत बैड इफेक्ट होता है। एक गाय को भैंस को कितना इंजेक्शन लग गया, वो इंजेक्शन का कितना बैड इफेक्ट है, तो वो दूध में आ जाता है, तो उससे यूरिक एसिड, उसी से ई एस आर लेवल ख़राब होता है, उसी से मतलब कई बार लोगों को आर ए फैक्टर हो जाता है, आर ए की प्रॉब्लम हो जाती है। अब मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि हम लगभग उन्नीस सौ बानवे से, नाइनटीन नाइन्टी टू से हम, अ, चंडीगढ़ में प्रॉपर अब Vardaan Ayurvedic and herbal medicine private limited के नाम से काम कर रहे हैं। और, अ, हमारे पास उच्च कोटि के वैद्य हैं, आयुर्वेद आचार्य एंड बी ए एम एस और, अ, बहुत ही एक्सपर्ट डाइटिशियन सब काम करते हैं। उसमें क्या है कि हम जॉइंट पेन के पेशेंट को काफ़ी हद तक मना कर देते थे, इसका ट्रीटमेंट होता नहीं था, अ, क्योंकि इसमें एक तो आयुर्वेद में लोग रुकते कम थे। एक बार दवाई ले ली, दस दिन की दे दो जी हम देख लेंगे, तो दस दिन की दवाई हम देते थे, उनके पैसे ख़राब, दस दिन में दवाई ने कोई रिजल्ट नहीं देना। फिर उसको कई लोग थे जो थोड़ी दलेरी करते थे, वो कहते थे चलो वन मंथ की दे दो, तो वन मंथ में भी उसका इतना रिजल्ट आता था कि जितना पेशेंट को ज़्यादा चाहिए। अब वो एलोपैथी में मिलता है। अब एलोपैथी वालों के पास क्या है कि वो थोड़ी देर तो मेडिसिन देते हैं, फिर मेडिसिन एक ही होती है, उसके नाम नूम चेंज करते रहते हैं, कभी आ, कोई मल्टीविटामिन दे दिया, कभी कोई ग्लूकोजामाइन दे दिया, कभी कोई उन्होंने पेन किलर दे दिया, या आखिर में वो स्टीराइड, अगर पेशेंट ज़्यादा चीखे मारता है, चिल्लाता है, स्टीराइड। अब एक और चलन हो गया कि घुटना दुखता है तो घुटने में इंजेक्शन लगा दो, गर्दन दुखती है तो गर्दन में इंजेक्शन लगा दो। अब कल को होगा कि नाक दुखता है तो नाक में इंजेक्शन लगा। अब ये कहाँ से पैथी आई भगवान जाने, और लोगों ने भी मान लिया। अब जो समझदार हैं वो तो इसमें नहीं जाते, क्योंकि इंजेक्शन लग जाएगा घुटने में, नो डाउट लग जाता है, आराम भी बहुत आता है नो डाउट, लेकिन उसका जो बैड इफेक्ट आता है दस दिन के बाद फिर शुरू हो जाता है। फिर क्या होता है, धीरे धीरे जब पेशेंट ऐसे परेशान होता है तो उसको बोल दिया जाता है कि तेरे घुटनों में भाई ग्रीस खत्म हो गया। अब ये वर्ड कहाँ से आया, ग्रीस क्या होता है? तो वो एक साइनोवल फ्लूइड है जो जैसे मान लो ये अपने आ, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जैसे अपना ये घुटना है, इसके अंदर एक कुशन दिया भगवान ने, उस कुशन को उसने फिल कर दिया प्रॉपर साइनोवल फ्लूइड से कि एक दूसरे से टच होंगे तो प्रॉब्लम ना हो, और उसके ऊपर उसने एक चप्पनी लगा दी कि ये लीक ना हो। तो अब आ, हम कितना दौड़ते धूपते थे, काम करते थे, कभी नहीं हुआ। आजकल क्यों होने लग गया कि डाइट हमारी जो है वो वो मतलब कितनी भी हम हाइजेनिक ले लें, कितना भी मान लो आप कह दो कि मैंने तो जी फाइव स्टार में खाना खाया, बहुत अच्छा खाया, ये किया वो, कितनी हम हम तो जी वो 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 सब्जी लेके आते हैं जो बिल्कुल ही ऑर्गेनिक है, लेकिन ऑर्गेनिक को करोगे क्या, कहीं ना कहीं तो कोई ना कोई चीज़ आ रही है ना। अब सब्जी आपने ऑर्गेनिक डाल दी, अब उसमें जो मसाले डाल रहे हो वो कहाँ से आ रहे हैं, वो किस तरह से उनको प्रोसेस किया गया, तो ये सारी चीज़ें काउंट होती हैं। तो ये चीज़ें होते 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 इंसान क्या है वो बीमार हो गया। अब उसको होना क्या था, अब घुटनों में दर्द हुआ, डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर साहब ने जाते ही बोल दिया कि भाई आपका तो ऑपरेशन होगा, घुटनों में ग्रीस खत्म हो गया। अब होता क्या है, जो भी पेशेंट जाता है, चाहे वो महिला है चाहे वो पुरुष है, उसके साथ घर का एक मेंबर जरूर होता है। अगर तो हस्बैंड वाइफ गए, वाइफ के घुटनों में दर्द है, डॉक्टर ने बोल दिया कि ऑपरेशन होगा, तो अब हस्बैंड भी सुन रहा है, अब वो भी सुन रही है, तो वो कहती मैं नहीं करवाना चाहती ऑपरेशन। तो वो ठीक है, वो अपनी जगह ऑपरेशन से डरते हैं, नहीं करवाना चाहते, लेकिन जो पर्सन साथ में बैठा है, आपका हमदर्द है, उसके कान में ये बात डाल दी गई कि आपकी वाइफ का ऑपरेशन होना है। होता क्या, फिर घर पे चले जाते हैं, तब तक वो वो डॉक्टर फिर उनकी फेस रीडिंग लेता है। जब उसको लगता है कि अभी ये मेंटली प्रिपेयर नहीं है, फिर वो उसको दो तीन दवाइयाँ लिख देता है कि आप ये खाइए, पाँच छः हफ्ते खाएंगे, थोड़ा रिलीफ रहेगा, फिर देखेंगे अगर ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ी तो। तो वो पाँच छः हफ्ते खाते हैं, फ़र्क तो क्या पड़ना होता है, वही ढाक के दो पात की जितने दिन दवाई खाई ठीक, उसके बाद फिर शुरू। तो फिर वो धीरे धीरे वो हस्बैंड कहने लगता है तू ऑपरेशन करवा ले, क्यों चिल्लाती रहती है?
ऑपरेशन नहीं करा ले,
वो कहती है जी कहाँ इतनी अपनी इनकम भी नहीं है, ऐसे ऐसे घर में डिस्कस चलती है। तो वो चलते चलते धीरे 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 करके माइंड मेकअप हो जाता है कि चलो ऑपरेशन करवाते हैं, क्योंकि दिमाग में वो चीज़ डाल दी गई। अब ऑपरेशन के लिए वो चले जाते हैं। तो इस तरह से लोगों के घुटने कट रहे हैं, काट रहे हैं काटने वाले। उनको ये भी नहीं पता कि आगे हमारे साथ भी क्या होना। अब कितने एमबीबीएस डॉक्टर, कितने सर्जन, हमारे जो वैद्य जी हैं, डॉक्टर अनिल कुमार जी हैं, हमारे बहुत ही विद्वान वैद्य हैं, पूरे हिंदुस्तान में चार पांच वैद्य हैं जिनमें से वो एक हैं। मतलब एक वो एक वैद्य ऐसे हैं जो सोने की भस्म बनाने की क्षमता रखते हैं। बड़ी बड़ी कंपनियों वाले उनको बाकायदा हायर करते हैं, बाई एयर टिकट तक हायर करते हैं कि गोल्ड की भस्म बना के जाओ जी हमारी। तो हर एक के बस का रोग नहीं है। तो वो उनके पास कितने ही सर्जन हैं जिनके अपने माता पिता के घुटने दुखते हैं, वो दवाई लेने आते हैं। लोगों के वो दिन में तीस तीस ऑपरेशन कर देते हैं, खुद के लिए नहीं करते। क्यों? उनको वो एक प्रोफेशन है, हाँ सब पता होता है।
रियलिटी पता होती है।
तो लेकिन आयुर्वेद में इसका ट्रीटमेंट है, और वो भी मैं आपको बता दूं, अपना जो वरदान आयुर्वेद है बहुत धीरे काम करते हैं हम, बहुत ज़्यादा फास्ट काम हम नहीं करते। फास्ट हमारे पास लोग करते हैं। अब दिन में 300-300 पेशेंट हमारे पास आता है, तो ऐसा नहीं है, फीस भी है, आ, आ, मतलब हमारे जो वहाँ रखी गई है वन टाइम 500 तक फीस है, तब भी 300-300 पेशेंट डेली आना है, और वो रिपीट छः छः बार रिपीट हो रहा है, आठ आठ बार रिपीट हो रहा है। ऐसे नहीं रिपीट होते लोग, जब उनको पहले महीने फ़ायदा तभी रिपीट।
जी।
क्यों हुआ ये काम? ये हुआ मैडम कि हमारे पास एक ऐसा प्रोडक्ट आया जिसको हमने देखा कि ये क्यों नहीं हम दे सकते। वो था पेड़ को लगने वाली गूंद। अब भगवान ने सबसे पहले पेड़ को ग्रीस दे दिया था, बता दिया था हमें कि ग्रीस अगर घुटनों में ख़त्म हो रहा है तो वहाँ से लेना। तो पहले जो बुजुर्ग थे वो लेते थे। अब अब पंजीरी बनती थी, उसके अंदर गोंद डलते थे, हम खाते थे, जो जो जच्चा बच्चा वो खाते थे मैडम।
गोंद,
तो मतलब जब एक घर में कोई बच्चा होता था पंजीरी बनती थी, जो जिसके लिए बनती थी वो तो बेचारी बहुत कम खाती थी, आने जाने वाले रिश्तेदार खाते थे, सारा परिवार खाता था।
बिल्कुल। सभी, जी।
तो उसमें गोंद, उसके अंदर मुसली, उसके उसके अंदर सालब पंजा, सालब मिश्री, जायफल, जवित्री सब डलता था। तो वो एक औषधि होती थी। तो अब क्या हुआ, अब बच्चा होना है तो कोई और ही चीज़ें चल रही हैं, तो वो चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। तो उसके साथ क्या हुआ, गोंद के ऊपर काम किया, फिर काम किया काले गोंद के ऊपर। अब काला गोंद जब आने लगा दिमाग में, इस पे काम करना है, तो मैडम हमने कम से कम डेढ़ सौ से ऊपर सैंपल मंगवाए हैं काला गोंद के, उसमें एक भी गोंद काला नहीं था। मतलब हर कंपनी काला गोंद कह के बेच रही है, कोई कुछ भी कोई कुछ भी। तो उसको कसौटी पे उतारने के लिए हमें कम से कम आठ साल लगे थे जी कि गवर्नमेंट के पैरामीटर पे काला गोंद को सही तरीके से सर्टिफाई किया जाए कि ये सच में काला गोंद है। अब वही चल रहा है। अब हम जब काला गोंद कैप्सूल देते हैं, एक ही कैप्सूल खाना, देखो कितनी बड़ी बात है, ज़्यादा दवाइयाँ नहीं है। सिंगल कैप्सूल काला गोंद रात को बेड टाइम लेना है और उसके साथ हम एक देते हैं पेन हर कैप्सूल, जो मतलब दर्द को निवारण करता है। पंचम हल्दी तो है ही, इन्फ्लामेशन को ख़त्म करती है। तो ये दो तीन चीज़ें हम, और काला गोंद के साथ हमने काला गोंद की क्रीम बनाई, उसको कनक के दाने जितना, मतलब गेहूं के दाने जितनी क्रीम लेनी है, ये नहीं है कि ज़्यादा ले लो आप, गेहूं के दाने जितना क्रीम लेकर के ऐसे घुटने पे लगाना है, लगा के उसको धीरे धीरे ऐसे करना है, वो फैलती जाएगी। फैलेगी कैसे कि उसकी फ्रेगरेंस ही होएगी। तो फ्रेगरेंस से क्या होता है कि आपके घुटने का जो स्किन है उसके मुसाम खुल जाते हैं। जैसे ही वो मुसाम खुलते हैं, आप उसके ऊपर कोई भी चीज़ लगाते हो, कोई ऑयल लगाते हो, कुछ भी जो हम देते हैं घुटने का तेल लगाने से वो ऑयल मसाज की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो घुटने में कंज्यूम हो जाता है। तो ये एक अपने आप में चीज़ है। जैसे ये पेन हर कैप्सूल दिया, ये दो कैप्सूल रात को, दो कैप्सूल सुबह। पेशेंट अगर चिल्लाता है दर्द से तो पहले दिन से चैन से सोता है। तो ये चीज़ देने में कामयाब हुए तब जाके दी। फिर हमने उसके साथ ये ये पंचम गोंद, पंचम गोंद कैप्सूल हमने इसलिए दिया कि जो दवाइयाँ उसने खाई होती हैं, कई बार स्टीराइड खाए होते हैं, कितने कितने उसने टीके लगवाए। हमारे पास कब आता है पेशेंट? जब उसको लगता है कि अब मरता क्या ना करूं, चलो ये वैद्य को भी देख लेते हैं। लेकिन मैं ये बात आपको सबको बताना चाहूँगा कि अगर आपको डायबिटीज़, आपको जॉइंट पेन या कोई भी क्रॉनिक प्रॉब्लम होती है, इवन टू कैंसर तक भी कोई भी क्रॉनिक डिजीज़ हो जाती है, तो अपने आसपास अपने घर के पास ही एक आयुर्वेद का वैद्य ढूंढ कर रखिए, उसका नंबर सेव करके रखिए। आप ये समझ लीजिए कि उसको हमने आते जाते सलाम ठोकना है और महीने दो महीने में उसको जा कर के सौ दो सौ रुपया किसी बहाने से नब्ज दिखा के देना है, ताकि वो आपको मदद करता रहे। उसने आपको कुछ दवाइयाँ नहीं देनी, केमिकल नहीं देने, वो आपको अच्छी चीज़ें बताएगा। तो आयुर्वेद के वैद्य की सलाह पहले लीजिए, फिर उसके बाद आप बड़े सारे hospital में जाना चाहते हैं तो जाइए, क्योंकि वहाँ जाते ही क्या होना है आपको भी पता है। रिसेप्शन पे पर्ची बनेगी, एक डॉक्टर के कैबिन में जाओगे, वो डॉक्टर कहेगा ये तो बीमारी आपकी हम ठीक कर लेंगे। उसके बाद वो दूसरे कैबिन में भेजेगा कि डाइटिशियन की सलाह ले लीजिए। डाइटिशियन के पास जाओगे, वो कहेगा आपको तो ये भी प्रॉब्लम हो रही है, चलिए उधर नर्वाइन वाला जो नर डॉक्टर है उसके पास जाइए जो आपकी नर्व सिस्टम को सेट करेगा। चार पांच कैबिनों में आपको भेजते हैं, फिर आपके टेस्ट होते हैं। जब आपकी जेब खाली हो जाती है, आप कहते हो अब पैसे ही नहीं बचे, क्या करें डॉक्टर साहब कल आ जाएं। फिर वो कहता है नहीं नहीं घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो सामने कैबिन है उसमें जाओ, वो वो आपकी हेल्थ इंश्योरेंस कर देंगे।
पैसा वो देंगे। मतलब गन्ने को निचोड़ना है। अब आपने कैसे करना है ये आपने देखना है। जो आयुर्वेद के वैद्य होते हैं वो एक ही वैद्य होता है, हर चीज़ का स्पेशलिस्ट होता है वो, क्योंकि उसने नब्ज देखनी है, बात पित्त और कफ पे काम करना है। जब आपका बात पित्त कफ बैलेंस हो गया, जल वायु आकाश और पृथ्वी, ये अग्नि, ये पांचों चीज़ों को उसने स्तर बैलेंस कर दिया तो ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये पंचम गोंद बनाया, बहुत सोच समझ के बना, ऐसे नहीं बन गया कि नाम रख दो जी बन गया। इसके अंदर गोंद मोरिंगा, गोंद चिलगोजा, गोंद किक्कर, गोंद पीपल और गोंद नीम। फ़ायदे बताऊंगा जब आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज डालोगे कि सर एक एक गोंद के फ़ायदे बताओ, बता देंगे। अभी टीवी चैनल पे आप इतना ही सुनो ताकि आपको ये पता चले कि दुनिया में और भी बहुत कुछ पड़ा है ऑपरेशन के बिना। मैं आपको बता दूं, पंचम गोंद लीजिए, काला गोंद लीजिए और काले गोंद का क्रीम लीजिए, साथ में पेन हर कैप्सूल लीजिए। आप देखेंगे कि तीन चार महीने के बाद जिस डॉक्टर ने आपको ऑपरेशन के लिए बोला था उसकी लैंग्वेज चेंज हो जाएगी। वो कहेगा आपको अभी ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं, अच्छी रिकवरी हो रही है। ना तो आपने कोई महंगी दवाइयाँ खाई, ना आपने कुछ ऐसा किया, सिर्फ आपने दो चार चीज़ें जो हमारे से लेके आपने यूज़ कर ली और हमारी सलाह से आपने डाइट सेट कर ली। आप देखेंगे कि आपको ऐसा अनुभव होगा कि आपके साथ कितने पेशेंट और ठीक होंगे। ये हमारा जो सबसे बड़ी एक सोच हम लेके चलते हैं कि आपके घुटने ठीक हों, आपका दर्द ठीक हो, आपके परिवार का आशीर्वाद हमें मिले और भगवान का जो आशीर्वाद है वो हमें मिले और हम आपकी सेवा ऐसे ही करते रहें। दुनिया में ना तो हमने हमेशा रहना है ना आपने हमेशा रहना है। हमारे से पहले कितने विद्वान आके चले गए, बाद में कितने आएंगे वो भी चले जाएंगे, लेकिन जितने दिन ज़िंदगी जी को जीना है प्यार से रहो, प्यार से जियो। हमारे साथ जितना अच्छे से आप डील करोगे उससे कई गुना ज़्यादा अच्छे से हम आपको ट्रीट करेंगे। ये हमारा आपसे वादा है। और कभी भी सलाह मांगोगे आपको एक बार भी नहीं लगेगा कि गोयल साहब ने या उनके किसी टेलीकॉलर ने आपको इग्नोर कर दिया। हाँ, थोड़ा ये ज़रूर हो जाता है कि दिन में आठ आठ हज़ार के करीब कॉल आती है। 125 करोड़ की आबादी में से कितने लोग कॉल करते हैं, थोड़ा सा हो जाता है कि कई कॉलें हम हफ्ता हफ्ता के बाद हम उनको कॉल कर पाते हैं, तो उस समय हमारे साथ नाराज़ मत हुआ करें। उस समय कई लोग ऐसा बोलते हैं अब आ गई याद आपको, हम तो कॉल कर करके थक गए थे। मत थको आप, नहीं थकना। हम तीस साल से नहीं थके आप लोगों के लिए काम करते हुए।
आज भगवान ने और आप लोगों ने इतना दिया है मुझे कि आज रिटर्न करने का समय है। मेरे से रिटर्न लीजिए, आप अच्छे से रिटर्न लीजिए, क्योंकि हम किसी के बर्थडे पे जाते हैं ना, वहाँ गिफ्ट दे के आते हैं ना, अगर वो रिटर्न गिफ्ट ना दे तो हम एतराज़ करते हैं। अब मैंने वही पाठ पढ़ लिया कि आप लोगों ने मुझे इतना दे दिया कि हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, अब हम रिटर्न कर रहे हैं। तो रिटर्न को अच्छे से लीजिए। बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको आजमा के आप जी सकते हो अच्छी ज़िंदगी। ऑपरेशन से दिमाग को हटा लीजिए। जब तक आप ऑपरेशन से दिमाग को हटाओगे नहीं तब तक गड़बड़ है, क्योंकि ये ये जो है ना सिस्टम चला हुआ कि आपका तो ग्रीस ख़त्म हो गया, ये ऐसा मजाक में वर्ल्ड बन गया कि तीन बहनें बैठी हैं, एक ने बोल दिया घुटने दर्द हो रहे हैं, दूसरी बोलेगी तेरा भी ग्रीस ख़त्म हो गया। अरे ये कोई मजाक थोड़ी है। ऐसी बातें मत डालो किसी के दिमाग में, इससे हट जाइए आप। एक ही बात डालिए दिमाग में कि मैं जिंदा हूँ, मैं तंदुरुस्त हूँ और ये प्रॉब्लम आई है, मैं इससे जीत लूँगा। तो जीतने के जीतने का हौसला रखिए। उस बच्चे की तरह, एक बच्चे का पैर कटा हुआ चिल्ला रहा है, मर रहा है पैर के कारण, उसको कोई बुला रहा है कि उठ जा, नहीं उठ रहा। उसके पास एक सांप छोड़ दिया, सबसे तेज भाग रहा था, दर्द भूल गया। बात को समझने की कोशिश कीजिए कि जो आपके दिमाग में ऑपरेशन की बात डाल रहे हैं उस बात को सुन लीजिए, घर पे आके डिस्कस कीजिए। अगर ज़रूरत है, उन लोगों को ज़रूरत है जिनके घुटने बिल्कुल काम नहीं कर रहे, जो पैंट भी नहीं पहन सकते, जो कमोड पे बैठने के बाद उठ नहीं सकते, चार लोगों को उठाना पड़ता है, जो बेड से नीचे पैर नहीं रख सकते, उनके लिए हम भी कह देते हैं कि भाई जितने दिन जीना है घुटने बदल के जी ले, थोड़ी तकलीफ के बिना जी लेगा। लेकिन जो लोग चल फिर रहे हैं उनको क्या प्रॉब्लम है, थोड़ा घुटने में दर्द ही तो हुआ है, एक्सरे में थोड़ा गैप ही तो कम हुआ है, वो हो जाएगा ठीक। उसके लिए काला गोंद लीजिए, पंचम गोंद लीजिए, पेन हर कैप्सूल लीजिए, काले गोंद की क्रीम लीजिए। ये अपने आप में एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ बनी है, मैं ऐसे ही प्रेशर नहीं कर रहा आप लोगों को।
गोयल साहब, आपके पास में सिद्ध गोंद और काला गोंद, स्याह गोंद और काला गोंद दो हैं, तो ये स्याह भी काला ही होता है, तो स्याह गोंद और काला गोंद में फ़र्क क्या है?
इसमें ना मैडम एक चीज़ का फ़र्क रखा गया है, जैसे पंचम गोंद है, इसमें हमने पांच तरह के गोंद मिलाए जो पाचन क्रिया नाभि से लेके ब्रेन तक की नाड़ी सिस्टम को सेट कर देता है, ब्लड सर्कुलेशन को ओके कर देता है, ऑक्सीजन को सेट करता है। ज़्यादा बारीकी में नहीं बताऊंगा, बाद में बात करेंगे अगले एपिसोड में, मैं मैडम के ज़रूर सवालों का इनका भी जवाब दूंगा। लेकिन जो काला गोंद है और गोंद सिया है, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि गोंद सिया और काला गोंद एक ही चीज़ है।
कोई चीज़ में फ़र्क नहीं है। लेकिन हमारे जो वैद्य जी हैं उन्होंने गोंद सियाह कैप्सूल जो है वो बनाया था, उसको, उसका जब हमने फ़ायदा देखा तो वो डायबिटीज़ के पेशेंट को बेनिफिट मिला। क्यों? उसका नाम फिर गोंद सियाह रख दिया। क्यों रख दिया गोंद सियाह? ये जैसे गोंद सियाह, हाँ ये कैप्सूल है, ये गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड हुआ, इसके ऊपर एक एक चीज़ मेंशन है, एक एक बात लिखी हुई है, समझ आती है लोगों को। और इसमें इसके अंदर ना जी आ, हमारे वैद्य जी ने क्या किया, इसके अंदर एक तो काला जीरी और एक काली हल्दी का मिश्रण दिया, साथ में अश्वगंध दिया और काला गोंद, चार चीज़ों का मिश्रण दे दिया। अश्वगंध नर्व सिस्टम को स्ट्रांग करती है, काली हल्दी इन्फ्लामेशन को ख़त्म करती है, काली जीरी शुगर को कंट्रोल करती है और काला गोंद जो है वो एनर्जी दे देता है। डायबिटिक पेशेंट बिल्कुल सेट, उसके लिए गोंद सिया कैप्सूल दिया गया। और जिनको जॉइंट पेन की प्रॉब्लम है, जोड़ों में दर्द रहता है, घुटनों में ग्रीस खत्म हो गया, अगर आप कहते हो ग्रीस के ऊपर ही बात कर लेते हैं कि घुटने का कहते हैं ग्रीस खत्म हो गया, गोयल साहब क्या ग्रीस बन जाएगा? कई लोग ऐसे बोलते हैं कार्टिलेज बन जाएगा। मैं कहता हूँ आप काला गोंद कैप्सूल खाइए, इसके अंदर एक काला गोंद है और दूसरी चीज़ इसके अंदर है जटामांसी। जटामांसी जो एक जड़ी बूटी है, जो आप देखेंगे ना जैसे बाबाओं की जटें बड़ी होती हैं, ये इसका मतलब जो जड़ी बूटी है इसका गुच्छा वैसा ही होता है। तो इसका नाम हमारे विद्वान वैद्यों ने पहले ही रख दिया था कि ये जटामांसी है। इसको जटामांसी जो है वो पूरे नर्व सिस्टम को, जितने अपने सिर के बाल हैं उतनी बारीक वेन्स चलती हैं। आपने कभी देखा होगा अपनी एडियों के पास या पिंडलियों के पास या कभी घुटनों के आसपास एक बहुत ही बारीक बारीक नीले नीले रंग की नसें होती हैं, वो मर जाती हैं, ब्लड का सर्कुलेशन नहीं होता, तब फिर उसमें पेन होता है, इतना ज़बरदस्त होता है, आपको कई बार नींद तक नहीं आने देता, वो पैरों में आग निकलती है क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन नहीं है तो आग ही निकलेगी। तो ये काला गोंद जो है इसके साथ जब जटामांसी का मिश्रण दिया गया तो इसने वो काम कर दिया जो काम हम सोच भी नहीं सकते थे। ब्लड सर्कुलेशन को फास्ट किया, नसों को खोल दिया और जितना भी प्रॉब्लम था वो कवर हो गया और ऊपर से लगाने के लिए काला गोंद क्रीम दे दिया और ये कमाल का रिजल्ट है। कभी भी आप कॉल करेंगे तो आप एक ही बात कहेंगे कि सर हमें काला गोंद ट्रीटमेंट चाहिए, तो आपको पूरा ट्रीटमेंट मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक महीना कम से कम ऑर्डर कर देना ताकि आपको एक महीने में वो रिजल्ट मिल जाएगा जिसकी आपने कभी उम्मीद करी होगी।
गोयल साहब, हमारे दर्शक आपसे सीधा संपर्क करना चाहते हैं तो प्लीज़ अपना फ़ोन नंबर और अपना एड्रेस बताएं।
जी बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरा जो फ़ोन नंबर है वो आप नोट कर लीजिए। वैसे स्क्रीन पे आपके नंबर आते हैं दो तीन, उन पे भी आप कॉल कर सकते हो। मेरे पास इस नंबर का व्हाट्सएप चलता है, आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो, व्हाट्सएप कॉल कर सकते हो। अगर नॉर्मल कॉल करनी है तो वो हमारे सेंटर में जाएगी, ये फॉरवर्डिंग पे लगाया हुआ है। इसका नंबर है double nine one five zero seven two three seven two.
निन्यानवे एक सौ पचास बहत्तर तीन सौ बहत्तर, ये फ़ोन नंबर है। इस पे आप वॉइस मैसेज छोड़ दीजिए और उसके बाद पाँच छः दिन वेट कीजिए मेरे मैसेज की, आएगा ज़रूर। और मैं मैसेज खुद ही करूँगा, मेरी आवाज़ में आएगा, क्योंकि मैं जो सुनूंगा आपकी वही मैंने मैसेज आपको रिप्लाई देना होता है। ऐसे नहीं होता कि हमारा सभी के लिए एक ही <laughs> मैसेज होगा, ऐसा नहीं होता। आपके अकॉर्डिंग आपको दवाई दी जाएगी। जैसे मैं चार चार पाँच पाँच दवाइयाँ बताता हूँ ना, हो सकता है आपको दो दवाइयों की ज़रूरत हो, हो सकता है आपको एक की ज़रूरत हो, हो सकता है आपको सभी की ज़रूरत हो, तो उसके मुताबिक दी जाएंगी। और इस नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हो, व्हाट्सएप कॉल कर सकते हो, और कभी भी आपने मेरे से बात करनी है इंडिया के टाइम के अकॉर्डिंग सुबह नौ बजे से रात को नौ बजे तक मैं आप लोगों की सेवा में रहता हूं। और जितने कॉल मैं सुन सकता हूं उतने ज़रूर सुनता हूं, जो रह जाते हैं उनको बाद में हम रिप्लाई करते हैं। मेरे सेंटर से जो एक्सपर्ट हैं, हमने कॉलिंग के लिए भी डॉक्टर्स ही रखे हुए हैं ताकि वो आपकी बात को समझ सकें, आपको समझा सकें। मेरी अपनी बेटी डॉक्टर मिशेल, वो भी बी ए एम एस आयुर्वेद आचार्य है, वो केरला से हमने उसको कोर्स करवाया है पंचकर्मा का, ताकि आपको वो घर बैठे बिठाए वो भी बहुत ज्ञान दे सकती है। बाकी हमारे जो सीनियर वैद्य हैं, कभी आप उनसे मिलना चाहते हो तो आप उनको भी मिल सकते हो। हमें मिलना है चंडीगढ़ में, कभी भी आप मिल सकते हो। सुबह दस बजे मैं अपनी चेयर पे बैठता हूँ और शाम तक मैं छः बजे तक लोगों को मिलता हूँ। ये एक ऐसा सेंटर है जिस इंसान को आपने टीवी पे देखा वही इंसान आपको वहाँ ज़रूर मिलता है और आपके साथ बात करता है। एक दिन मैंने दिल्ली का रखा है, वो शनिवार का दिन है, सैटरडे का दिन है। अगर आप ज़्यादा प्यार बढ़ाओगे मेरे साथ, मैं एक रात भी रुक जाऊंगा, संडे भी दे देंगे आपको। अभी तक हमने सैटरडे रखा हुआ है, आप कभी भी सैटरडे को जो भी कॉल करेंगे उस उसके ऊपर आपको टाइम दिया जाएगा कि संडे के दिन ना सॉरी सैटरडे के दिन आप दिल्ली में नोएडा में सिक्सटी थ्री में कब मिल सकते हो, और बाकी दिन हम चंडीगढ़ में होते हैं।
सुभाष जी, आप यहाँ आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है सारे दर्शक आपसे ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी वंदना जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, और सभी दर्शक जिन्होंने इतने प्यार से हमें सुना, हमारे इस लेक्चर को सुना, और मैं सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। मैं चाहता हूं कि आप स्वस्थ रहें, आपका परिवार हमेशा निरोगी रहे। अगर आपके घर में कोई रोग आए तो उसके साथ subhash goyal की याद आपको ज़रूर आए, ताकि हम आपको मिलजुल के उस बीमारी से बाहर निकाल सकते हैं।
अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
जी नमस्कार।